नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, बिल्कुल ZERO level से शुरुआत से angreji padhna-likhna और बोलना कैसे सीखें, इसके लिए आज का यह क्लास हैशटैग 6 है। इस क्लास में मैं आपको कोई भी hindi में नाम हो, कहीं पर भी फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे या इंस्टाग्राम पे कहीं पर भी आप मैसेज करते हैं या आपके पास कोई मैसेज किया हुआ है hindi में और आप चाहते हैं कि उसको English में मैं कर दूं या English में कोई किया है आप चाहते हैं कि मैं उसको hindi में कन्वर्ट करके पढ़ लूं, तो आज का यह क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस क्लास में जो बेसिक चीज़ होता है ना, वो मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से सरल भाषा में आपको समझाने वाला हूँ। जैसे मान लीजिए कि दोस्तों कहीं पे लिखा है ऐसे चावला, क्या लिखा है चावला, तो इसका English आप क्या लिखेंगे? इसका English दोस्तों C H A W L A ऐसे लिखेंगे या C H A W A L A ऐसे लिखेंगे। दोनों में से आप क्या लिखेंगे, कौन सा सही है? यदि पटना लिखा है तो पटना का P A T N A लिखेंगे या P A T N T A N A लिखेंगे। यहाँ पे प्रश्न उठता है कि टी के बाद ए लगेगा कि नहीं लगेगा। यदि ए नहीं लगेगा तो ये सही है, या ए लगाकर लिखेंगे ये सही है। चावला का डब्लू के बाद ए लगाएंगे या नहीं लगाएंगे, ये सब कुछ बिल्कुल आसान तरीके से बहुत सारे शब्दों के माध्यम से हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे हम लोग समझते हैं इसको। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों ये जो आ लिखा है इसका English डबल ए भी है और ए भी है, जो कि मैं पिछले क्लास में इस पर थोड़ी सी चर्चा किया था। तो दोस्तों इसका English दोनों होता है, आ का ए भी होता है और डबल ए भी होता है, और कहीं कहीं पे अ की मात्रा लगा हुआ रहता है फिर भी ए नहीं लगाते हैं। जैसे पटना का था, पटना का क्या था, पटना लिखा है, देखिए प का हम लोग पी ए लिख रहे हैं, ट का केवल टी और ना का एन ए, जबकि टी के बाद ए लगना चाहिए। जबकि बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिसमें आप देखते होंगे कि ए नहीं लगा हुआ रहता है, डायरेक्ट शॉर्टकट में हम लोग लिख देते हैं और सही भी हो जाता है। जैसे देखते होंगे कोई लिखता है पढ़ना, तो पढ़ना में आप देखते होंगे लिखा रहता है P A D H N A, ऐसे डी एच के बाद ए नहीं लिखा रहता है। लिखना L I K H N A, यहाँ पर ए नहीं लगा हुआ रहता है। ये सब क्यों होता है, कैसे होता है, किस तरीके से होता है, ये सब कुछ मैं समझाने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे लिखा है नागराज, तो देखिए इसका English कैसे होगा, एन ए जी, नाग राज का आर ए जी, यहाँ पे दोस्तों जी के बाद ए नहीं लगा, जबकि नियम ये है कि कोई भी अक्षर, कोई भी अक्षर जो क से ज्ञ तक है वो सब में अ की मात्रा है। क्या है? सब में अ की मात्रा है। और जब उसमें दूसरा कोई मात्रा नहीं दिखे, यानी अ या आ की मात्रा नहीं दिखे, तो उसका English English लिखते समय हम लोग ए लगाते हैं। जैसे यदि रहता है पवन, तो प का हम लोग पी लिखते हैं, ए लगाएंगे, फिर व का भी लिखेंगे, ए लगाएंगे, और न का एन। ये मैं पिछले क्लास में सब कुछ कराया था, लेकिन इस क्लास में आपको आ की मात्रा वाले बड़े बड़े शब्दों पे प्रैक्टिस कराने वाला हूँ, ताकि जो आपके दिमाग में कंफ्यूजन चल रहा है, बहुत सारे क्लासेज आप देखे होंगे लेकिन ये सब चीज़ कोई क्लियर नहीं कर पाता है और आपके दिमाग में हमेशा ये दिक्कतें आते रहती है, आप हमेशा परेशान रहते हैं। तो दोस्तों ये सब कुछ मैं इस क्लास में बताने वाला हूँ। तो यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मेरा वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए दोस्तों एक एक करके खूब ध्यान से समझते हैं। देखिए इसके लिए आपको दो नियम याद रखना पड़ेगा। दो नियम क्या है? पहला नियम है दोस्तों कि किसी भी हिंदी नाम का, जैसे चावला है, सावन है, पटना है, इसका दो English हो सकता है। हाँ दोस्तों, यदि कोई लिखता है चावला का सी एच ए भी या डब्ल्यू जो भी लिखें, ए डब्ल्यू और एल ए, तब भी ये सही है। क्यों सही है मैं बताऊंगा। सी एच ए भी या डब्ल्यू दोनों फिर ए लगाकर और ए कोई लिखता है तब भी ये भी सही है। अब आप बोलेंगे सर ये दो बातें कैसे हो गई, दोनों कैसे सही हो जा रहा है? तो देखिए इसके लिए समझिए। देखिए हिंदी का जो है ना दोस्तों, हिंदी में हम लोग शुद्ध रूप से लिखते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। चावला हम लोग लिख भी रहे हैं और चावला हम लोग यहाँ पे पढ़ भी रहे हैं, चावला यहाँ पे हम लोग लिख भी रहे हैं और चावला पढ़ भी रहे हैं। नहीं दोस्तों, हम लोग पढ़ नहीं रहे हैं, ये चीज़ समझिए। हम लोग जो उच्चारण कर रहे हैं ना, लिख तो सही रहे हैं, लेकिन जो उच्चारण कर रहे हैं वैसे कर रहे हैं जैसे लग रहा है कि कोई अक्षर आधा है। तो English इस चीज़ को पकड़ लेता है। English में जैसे ही वो कन्वर्ट आप कीजिएगा ना, तो उसको लगता है कि ये जो प्रोनाउंसिएशन है ना ये आधा है, उसको लगता है, और उसी अनुसार उसको हमेशा वो कन्वर्ट करके आपके सामने रखता है, तो उसको आप गलत भी नहीं कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए गूगल ट्रांसलेशन से ही आप दोस्तों, गूगल ट्रांसलेशन से ही आप उसको कन्वर्ट कर रहे हैं, translate कर रहे हैं, तो वहाँ वो अपने तरीके से उसको करेगा। या कहीं पर भी बहुत सारे से बुक का भी देखेंगे तो वैसे ही लिखा रहता है। एक्चुअल में होता क्या है इसमें, ये होता है दोस्तों कि प्रोनाउंसिएशन पे English कन्वर्ट हो जाता है और किसी व्यक्ति का नाम है, किसी जगह का नाम है, कोई ऐसा शब्द है जो पॉपुलर शब्द है, जैसे मान लीजिए पटना, पटना एक ऐसा शब्द है जो एक जगह का नाम है पटना, तो हमेशा शुरुआत से पटना का English पी ए टी और एन ए ऐसे ही लिखते हुए आ रहे हैं हम लोग, या सब जगह आपको यहीं पे मिलेगा, आप कहीं पर भी सर्च करके देख लीजिए। तो आपको दोस्तों अब नया पर तो आप ये P A T A N A ऐसे करके तो नहीं लिखेंगे ना, आपको भी ऐसे ही लिखना होगा। चावला आप जानते होंगे, कल्पना चावला, कल्पना चावला, तो चावला का भी आप English लिखते हैं C H A W L A, तो ये सही है। शुरुआत से ऐसे फेमस व्यक्ति है चावला के बारे में, कल्पना, कल्पना चावला के बारे में आपने सुना होगा, पढ़ा होगा। तो ऐसे ही आप कहीं पर भी गूगल वगैरह कहीं सर्च करके देख लीजिए, ऐसे ही आपको मिलने वाला है, ठीक ना। तो यदि अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिए, यदि आप चावला का सी एच ए डब्ल्यू या भी जो भी लिखें, क्योंकि डब्ल्यू से भी हुआ होता है, भी से भी हुआ होता है, और डब्ल्यू ए एल ए लिख देते हैं, कहीं पे गलती से यदि आप लिख देते हैं, शुरुआत से यदि पढ़ना लिखना सीख रहे हैं तो आपसे थोड़ी बहुत गलतियां होगी, तो यदि आप ऐसे लिख देते हैं तो ये गलत नहीं है। ये चीज़ आपको दिमाग में रखना होगा, ये गलत नहीं है दोस्तों, सही है, लेकिन थोड़ी सी ये अलग ही दिख रहा है, क्योंकि आप कहीं पर भी ये नाम देखेंगे तो C H A W L A दिख जाएगा, डब्ल्यू के बाद ए नहीं दिखेगा। धीरे धीरे आप आगे प्रैक्टिस करेंगे सब कुछ क्लियर हो जाएगा दोस्तों, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो चलिए यहाँ पे बहुत सारे नामों पे, बहुत सारे शब्दों पे मैं आपको बारी-बारी से एक एक शब्दों को कन्वर्ट करके मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा, बीच-बीच में बहुत सारा इंपॉर्टेंट चीज़ भी बताऊंगा। जैसे यहाँ पे लिखा है दोस्तों रामायण, तो रामायण का आप English देखते होंगे कहीं भी लिखा रहता है R A M A Y A और एन ए। अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे आके फंसता है मसला कि सर एन के बाद ए क्यों लगता है, जबकि ये ण में आ की मात्रा नहीं है। और शुरुआत से आप पिछले जितने क्लास कराए हैं उसमें ये बताए हैं आप कि लास्ट में आकार रहेगा तभी ए लगेगा, नहीं रहेगा तो ए नहीं लगेगा। दोस्तों मैं शुरुआत में ही बोला हूँ कि ये क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये सब चीज़ आपको दूसरे जगह कहीं नहीं मिलने वाला है। बहुत मेहनत करता हूँ आपके लिए, ये जितने भी शब्द है बहुत अच्छे तरीके से मैं आपके लिए अरेंज किया हूँ, ताकि चीज़ों को अच्छे से मैं मतलब एक एक स्टेप वाइज समझा दूँ। तो दोस्तों दूसरा नियम मैं अभी बताना आपको भूल गया। पहले नियम तो मैं ये आपको बताया कि शब्द जो है हिंदी के शब्द वो प्रोनाउंसिएशन पर डिपेंड करते हैं कि उसका उच्चारण जैसे पकड़ में आ जाता है वैसे ही हम लोग उसको English में कन्वर्ट कर देते हैं। नहीं तो आप सेम टू सेम जैसे मैं बताया हूँ ना कि पटना का P A T A N A भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, लेकिन यदि आप चीज़ को समझ गए तो P A T N A ही लिखेंगे, समझ रहे हैं ना। तो ऐसे आपको दिमाग में रखना होगा। दूसरी नियम क्या था, दूसरा नियम क्या था, इसको समझना है।
दूसरा नियम ये है दोस्तों कि शब्दों को तोड़ना है। क्या करना है? शब्दों को तोड़ना है। तोड़ने के बाद, शब्दों को तोड़ने के बाद जो उसका दो पार्ट टूटेगा ना, उसी के अनुसार उसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे। जैसे नागराज लिखा है, नागराज लिखा है तो नाग का क्या हो जाएगा? एन ए जी और राज का हो जाएगा आर ए जे। इसीलिए यहाँ पे ए नहीं लगता है। तो दूसरा नियम ये था। बस यही दो चीज़ आपको दिमाग में रखना है। अब बात आई कि सर यहाँ पे अड़ा है और आकार नहीं है फिर भी एक क्यों लगा? महाभारत हम लोग लिखते हैं, ऊपर देखिए लिखा हुआ है, इसका English आप लिखेंगे ना तो म का लिखेंगे एम ए, हा का लिखेंगे एच ए, भा का लिखेंगे बी एच ए, र का लिखेंगे आर ए और त का लिखेंगे टी ए। हाँ दोस्तों टी ए। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, ये सब ग्रंथ का नाम है, ठीक ना, महाभारत, रामायण, ठीक है, गीता, ये सब। तो देखिए यहाँ पे आप बोल कर देखिए महाभारत, महाभारत, रामायण, रामायण, अधिकांश ये सब शब्द संस्कृत से ही उत्पन्न हुआ है। ऐसे भी बहुत सारे ऐसे हिंदी शब्द है, लगभग सभी शब्द संस्कृत से ही बहुत सारे भाषाएं उत्पन्न हुई है। ये सब चीज़ डीप नॉलेज हो गया, आगे आप पढ़ेंगे मिलेगा। तो यहाँ पे होता क्या है कि कुछ कुछ ऐसे नाम है आपको दिमाग में रखना होगा, महाभारत, रामायण, आगे बहुत सारे शब्द मैं बताऊंगा, उसमें लास्ट में ए लगना लगता है। जैसे लिखा रहेगा कर्ण, खूब ध्यान से देखिए कर्ण, तो क का आप लिख देखिए यहाँ पे आकार नहीं लगा है, आ की मात्रा नहीं लगा है। जब इसका English लिखेंगे ना तो के ए आर एन ए, अब देखिए यहाँ पे ए लग जाता है, लग जाता है। ये सब कुछ आपको मिलने वाला है आगे। चलिए तो बारी बारी से हम एक एक शब्दों का English लिख रहे हैं, आप ध्यान से देखते चलिए। यदि आपके पास कॉपी और पेन हो तो इसको दोस्तों लिख लिख कर प्रैक्टिस कीजिए, नहीं होगा तो कमेंट में लिख कर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। चलिए तो यहाँ से देखते हैं हम लोग। तो चावला का दोनों में बताया हूँ कि C H A V A L A भी लिख सकते हैं, सही है, या C H A V L A, दोनों में से कोई लिखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे है सावन, तो सा, तो सा है तो एस ए, व, व है फिर भी ए लगेगा और न का एन, तो क्या हो जाएगा सावन, ठीक है। पटना, क्या लिखा है दोस्तों? पटना, तो प का लिखेंगे पी ए, प, ट का लिखेंगे टी ए या टी एन ए, पटना। तो तीन अक्षर वाले में दोस्तों आपको अधिकांश 99% ऐसे English मिल जाएगा जिसमें बीच वाले जो है ना, तीन अक्षर वाले में मैं बता रहा हूँ कि ए नहीं लगा हुआ रहेगा, बीच वाले में ए नहीं लगा हुआ अधिकांश आपको शब्द मिल जाएगा। वो भी कौन सा शब्द मिलता है ये देखिए, देखिए जैसे मान लीजिए पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा लगा हो या नहीं लगा हो, लेकिन यदि बीच वाले में नहीं लगा है, बीच वाले में नहीं लगा है और लास्ट वाले में लगा हो, लास्ट वाले में जैसे यहाँ पे वह है, ला लगा है, ना लगा है, तो इसमें क्या होता है कि बीच में आपको जैसे सरला, देखिए सरला, सरला, तो सरला का आप कैसे लिखेंगे, S A R L A लिख देंगे, ठीक है ना, सरला। चावला का, तो ये चीज़ थोड़ी सी आप माने समझ ले के, समझने के लिए इसको अपने तरीका से कर सकते हैं कि जिसमें लास्ट में अंत में आ की मात्रा लगा हो, बीच वाले में कोई भी मात्रा ऐसे नहीं दिखे, पहले वाले में आ की मात्रा हो नहीं हो उसे फर्क नहीं पड़ता है, बीच वाले में, केवल बीच वाले में आ की मात्रा नहीं हो, सिंपल हो, अ की मात्रा हो, लास्ट वाले में आ की मात्रा हो, तो आप बीच वाले में ए नहीं लगाएंगे तो सही हो जाएगा। ये चीज़ आप अपने माइंड में सेट करके रखिए। चलिए, तो पटना का, चावला का आप समझ गए कि क्यों लिखा जाता है, ये क्यों नहीं लिखा जाता है, ठीक है। मुझे विश्वास है कि आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। आगे मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट और भी चीज़ बताने वाला हूं दोस्तों, वीडियो को last तक देखिएगा, खूब ध्यान से देखिएगा, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक ना। मैं बार बार ये चीज़ बोलता हूँ कि मेरा जो भी वीडियो होता है वो मतलब कि एक एक सेकेंड आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए देखना जरूरी होता है। देखिए यहाँ पे लिखा है महाभारत, तो ये आप समझ गए, रामायण का भी समझ गए, नागराज का भी समझ गए। चलिए आगे बहुत सारे शब्द हैं, इस पे हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। देखिए लिखा है राजन, तो रा का लिखेंगे आर ए, ज का लिखेंगे जे ए और न का एन। ऐसा नहीं कि आर ए जे एन लिख देंगे, गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा। वो नियम तभी लगेगा जब इसमें आ रहता, राजना रहता। कैसे रहता? राजना। तो आप यदि आर ए राजना रहता, R A J N A लिख देते तो सही हो जाता, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे राजन है तो ए यहाँ पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। मानव, तो मानव का एम ए एन ए और भी, ऐसे मानव, तब जाकर आपका सही होगा, ठीक है, तब जाकर सही होगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा है राजा राम, क्या लिखा है? राजा राम। तो राजा का लिखेंगे आर ए जे ए, राजा। देखिए बड़े शब्दों का एक ही ट्रिक है कि दो पार्ट में तोड़ लीजिए, आसानी से लिख लीजिए, कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, क्योंकि दो अक्षर वाले मैं पिछले क्लास में आपको बहुत सारे शब्दों पर प्रैक्टिस कराया हूँ। इसीलिए मैं देखिए जो भी ये सीरीज चला रहा हूँ ना, इसमें पहले आपको दो अक्षर वाले पे प्रैक्टिस करा दे रहा हूँ, फिर अगले क्लास में तीन अक्षर और बड़े-बड़े शब्दों पे करा रहा हूँ, ताकि आपका क्लियर होते जाए, स्टेप वाइज अच्छे से क्लियर होते जाए और जल्दी से जल्दी ये सब चीज़ आप सीख पाएंगे, ठीक है ना।
तो राजा और राम का आर ए एम, राजा राम। देखिए लिखना है मिलाकर ही एक साथ ही, लेकिन लिखने का सेंस जो है तोड़कर, ठीक है, तोड़कर ऐसे सीखिए। देखिए यहाँ पे लिखा है दोस्तों सभागार, क्या लिखा है? सभागार। तो सभा का लिखेंगे S A B H A, सभा हो गया, और गार का हो जाएगा जी ए आर, ऐसे सभागार, ठीक है। थोड़ी सी इसको इधर कर लेते हैं, अच्छे से लिखाएगा। अब यहाँ पे देखिए लिखा दयाल, क्या लिखा है? दयाल। तो द का लिखेंगे डी ए, द, या का लिखेंगे वाई ए और ल का लिखेंगे एल, दयाल, ठीक है। बनारस, तो बना रस, बना का लिख लेंगे बी ए एन ए, बना रस, आर ए एस, बनारस, ठीक है, बनारस। चलिए और भी देखिए यहाँ पे बनारस के बाद ये लिखा है दोस्तों नामक, क्या लिखा है? नामक। तो ना का हो जाएगा एन ए, म का हो जाएगा एम ए और क का हो जाएगा के, नामक, ठीक है। दोस्तों केवल ऐसे वीडियो देख लेने से नहीं होगा, आपको लिखने का प्रैक्टिस करना होगा। जैसे मैं लिख लिख कर बता रहा हूँ, मैं यदि चाहता तो ऐसा क्लास बना देता कि इधर English Hindi लिखा है, इधर English टाइपिंग किया हुआ रहता, इधर Hindi लिखा है, इधर English, तो वैसे आप केवल देख कर रह जाएंगे, आपको समझ में नहीं आने वाला है, वैसे आपका क्लास क्लियर नहीं होगा। ये जो है मैं लिखना सिखा रहा हूँ एक एक अक्षरों को क्लियर कर करके, ताकि आप अच्छे से सीखें, ठीक ना। चलिए तो, तो यहाँ पे लिखा है दोस्तों तलवार, तो तलवार का क्या होगा? देखिए तलवार, देखिए तलवार, तो तल का लिखेंगे टी ए एल तल, वार का लिखेंगे वी ए आर। देखिए ये सही होगा आपका तलवार। अब दिमाग में आपको ये नहीं रहेगा सर यहाँ पे ए लगाएं नहीं लगाएं, ये सब चक्कर में आपको नहीं पड़ना है, ऐसे ही आपको लिख लेना है। जैसे नागराज है तो नाग का एन ए जी, नाग राज, तो आर ए जे, नागराज। देखिए दिखने में कितना बड़ा है, लेकिन इसको स्टेप वाइज लिखेंगे तो आप सही लिख पाएंगे, जल्दी लिख पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा है कमला, कमला, तो क का के ए, क, म का एम ए और एल ए। अब यहाँ पे आपके दिमाग में सवाल है सर आप बताएं कि लास्ट में आ हो तो आप बीच वाले में ए नहीं भी लगाएंगे तो सही होगा। हाँ दोस्तों हंड्रेड परसेंट सही होगा। आप के ए एम एल ए लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, सही हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, यहाँ पे लिखा है अखबार, क्या लिखा है? अखबार। तो अ का लिखेंगे ए, ख का लिखेंगे के एच, ठीक है, अखबार बी ए आर, ऐसे भी लिख सकते हैं, लेकिन आप इसको चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं ए के एच ए बी ए आर, ऐसे भी लिख सकते हैं, अखबार या अखबार ऐसे भी लिख सकते हैं, दोनों ठीक है, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखा है चावला का तो आप ऊपर देख लिए हैं। लद्दाख, क्या लिखा है? लद्दाख, तो ल का लिखेंगे एल ए, दा का लिखेंगे डी ए और ख का लिखेंगे के एच, तो ये हो जाएगा लद्दाख।
बलवान, क्या लिखा है दोस्तों? बलवान, तो बलवान, बल का बी ए एल बल वान, तो वी ए एन ऐसे बलवान, ठीक है, बलवान। बादल, बादल तो बी ए बा द तो डी ए द और एल से ल, बादल, ठीक है। सलवार, क्या लिखा है? सलवार, सल एस ए एल सल वार वी ए आर सलवार या डब्ल्यू ए आर सलवार, ठीक है। अगर S A L A V A R भी लिखते तब भी सही होता, मैं शुरुआत में क्लियर इसको कर दिया हूँ। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शब्दों पे प्रैक्टिस करना जरूरी है, तभी जाकर अच्छे से practice makes a man perfect. हाँ दोस्तों, प्रैक्टिस करनी चाहिए आपको। चलिए यहाँ पे देखिए लिखा अबला, क्या लिखा है? अबला, तो अ का हो जाएगा ए, ब का हो जाएगा बी ए और ला का एल ए, या इसको ए बी एल ए भी लिखेंगे तब भी आपका सही होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा है नायक, तो ना का लिखेंगे एन ए ना, य का लिखेंगे वाई ए और क का के, तो नायक, ठीक है, नायक। अमरनाथ, क्या लिखा है? अमरनाथ, तो अमर, तो अ का लिखेंगे ए, म का लिखेंगे एम। देखिए अमर तीन अक्षर में टूट रहा है और दो अक्षर में टूट रहा है, तो ए एम ए आर अमर नाथ, तो एन ए टी एच। देखिए अमर और नाथ टूटा ना, तो अमरनाथ, ठीक है। यहाँ पे देखिए डाबर, क्या लिखा है? डाबर, तो D A B A R Dabur, ठीक है। पायल, क्या लिखा है? पायल, तो P A Y A L Payal, ठीक है। कमलनाथ, देखिए कमल और नाथ दो पार्ट में टूटा ना, कमलनाथ, तो कमल का लिखेंगे के ए एम ए एल कमल नाथ, तो N A T H Nath, Kamal Nath. उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है वनवास, क्या लिखा है? वनवास, तो वन तो वी ए एन वन वास, तो V A S H sorry S वनवास, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए लिखा है पायल हो गया, वनवास हो गया। टकाटक, क्या लिखा है? टकाटक, तो टका टी ए के ए टका टक, तो फिर टी ए के टकाटक, ठीक है। अनाज, अनाज तो ए एन ए जे अनाज, ठीक है, अनाज। बाबा धाम, तो बाबा, बाबा का हो जाएगा बी ए बी ए बाबा धाम, तो डी एच ए एम ऐसे धाम, बाबा धाम, ठीक है।
यहाँ पे लिखा है दोस्तों सरला, क्या लिखा है? सरला। तो स का लिखेंगे एस ए, र का आर ए और एल ए। यदि आप इसको S A R L A लिखते हैं तब भी आपका सही है, ठीक है। सहरसा, तो सहरसा एस ए स एच ए ह आर और एस ए ऐसे भी लिख सकते हैं, या आर ए एस ए भी लिख सकते हैं। H A S A H A R A S A, Saharsa, ठीक है, सहरसा। उसके बाद देखिए लिखा दोस्तों दलाल, क्या लिखा है? दलाल। तो द का लिखेंगे डी ए, ला का लिखेंगे एल ए और ल का लिखेंगे एल। दोस्तों आप मेरा पिछला हैशटैग फाइव तक यानी पाँच क्लास नहीं देखे होंगे तो ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि उसमें मैं शुरुआत से स्टेप वाइज एक एक शब्दों को प्रैक्टिस कराया हूँ, Barakhadi से लेकर सब कुछ मैं उसमें पढ़ाया हूँ। तब जाकर दोस्तों यहाँ तक मैं हैशटैग सिक्स तक पहुँचा हूँ। आगे अभी बहुत सारे शब्द हैं, देखते रहिए और अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। देखिए यहाँ पे लिखा है कामरान, क्या लिखा है? कामरान। तो काम तो के ए एम काम, रान तो आर ए एन, ऐसे कामरान। चलिए इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ से, दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आपको बिल्कुल शुरुआत से ZERO level से सभी वीडियो आपको मतलब कि एक साथ मिल जाए, तो उसके लिए आप इस नंबर पे व्हाट्सअप करेंगे, हिंदी या English कुछ भी लिख कर भेजेंगे मेरे पास, तो मैं आपको वीडियो भेज दूंगा। दोस्तों कॉल करने का प्रयास मत कीजिएगा, डायरेक्ट आप व्हाट्सअप कीजिए, मैं आपको वीडियो भेज दूंगा, ठीक ना। आप उधर से लिख कर भेजिएगा हाय या हेलो जो भी, और हिंदी English जो भी आपको पढ़ना है लिख कर भेजिएगा, मैं आपको वीडियो भेज दूंगा, शुरुआत से लिंक भेज दूंगा, उससे आप पूरा वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए लिखा है कबाड़, क्या लिखा है? कबाड़। तो क का लिखेंगे के ए क बा, तो बी ए, और देखिए डी से यहाँ पे ड़, डी से ड भी होता है और र भी रहता है, तो डी आप लिख सकते हैं, ठीक है। यशपाल, तो यश और पाल दो पार्ट में टूटेगा ना, तो यश का लिखेंगे वाई ए एस एच, यश पाल, तो पी ए एल, यशपाल, ठीक है। बरखा, क्या लिखा है? बरखा, तो ब का लिखेंगे बी ए, र का आर और के एच ए लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, सही हो जाएगा। यहाँ पे क्या है? खा है, ठीक है, बरखा। अब देखिए ये लिखा है खानदान, क्या लिखा है? खानदान। तो खा का लिखेंगे के एच ए खान, खान और दान, तो डी ए एन ऐसे लिख देंगे खानदान, ठीक है। तोड़ कर लिखेंगे तभी जाकर आप आपसे सही लिखा पाएगा, खान दान, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है घनाभ, क्या लिखा है? घनाभ। तो घ का लिखेंगे जी एच ए घ ना, तो एन ए और भ का बी एच, तो हो जाएगा घनाभ।
उसके बाद देखिए लिखा भारत, क्या लिखा है? भारत, तो भा का लिखेंगे बी एच ए, र का लिखेंगे आर ए और त का लिखेंगे टी, भारत, ठीक है। मालाबार, क्या लिखा है? मालाबार, तो माला तो एम ए एल ए, माला बार तो बी ए आर, ऐसे मालाबार। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत सारे शब्दों को सीखे, आगे और भी शब्द है, खूब ध्यान से देखिए। यहाँ पे लिखा है दोस्तों भारत, क्या लिखा है? भारत हो गया। यमराज, तो यम तो वाई ए एम यम, राज आर ए जे, यमराज, ठीक है, यमराज। यादव तो वाई ए डी ए और भी, वाई ए से या, डी ए से द और भी से व, यादव, ठीक है। साधना, क्या लिखा है? साधना, तो सा का लिखेंगे एस ए सा, ध का लिखेंगे डी एच और ना का एन ए, ऐसे भी लिख सकते हैं साधना, क्योंकि ना है, आ की मात्रा लगा है, बीच वाले में नहीं लगा है, तो बिना ए का भी लिखेंगे तो सही होगा। और S A D H A N A भी लिखते हैं तब भी आपका सही होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है यवरा, सॉरी अबरार, क्या लिखा है? अबरार, तो अ का ए होगा, बी से ब अब, रार आर ए आर, ऐसे अबरार, ठीक है। सरताज, सरताज तो एस ए आर सर, ताज तो टी ए और जेड, यहाँ पे जेड होगा दोस्तों, क्योंकि ये सरताज जो है मुस्लिम दोस्त का नाम है, तो अधिकांश ऐसे नाम जो मुस्लिम दोस्त का हो या मुस्लिम किसी जगह का हो, ठीक ना, तो मतलब कि उन्हीं के नाम पर रखा हो, जैसे मुजफ्फराबाद, मुजफ्फरनगर, ठीक है ना, फरी, जैसे मैं जो भी हो जिसमें ज की ज लगा हो और मुस्लिम से रिलेटेड नाम हो दोस्तों, बुरा नहीं मानना है, मैं बार बार हर वीडियो में बताता हूँ, क्योंकि ये सीखना है आपको, ठीक ना। बाकी कंफ्यूज रहते हैं बहुत सारे दोस्त कि कहाँ पे ज का जेड लिखे, कहाँ पे जे लिखे, क्योंकि दोनों होता है। तो अधिकांश ऐसे आपको मिल जाएगा जो यहाँ पे जैसे सरताज था तो जेड लगा ना, ठीक ना। मुमताज, मुमताज भी देखेंगे, मुमताज महल, मुमताज, तो वहाँ पर भी आपको जेड दिखेगा, Mumtaz M U M T A Z ऐसे दिखता है। बहुत सारे ऐसे नाम हैं। चलिए, अब जरूरी नहीं है कि जेड ही होगा, लेकिन जेड होता है अधिकांश नाम में। अगर कोई जे भी लिख देता है तो गलत नहीं कर सकते हैं आप, लेकिन अधिकांश नाम में आपको जेड मिलता है, इसलिए मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। देखिए चलिए यहाँ पे लिखा है दोस्तों चरखा, तो च का लिखेंगे सी एच ए च, र का लिखेंगे आर ए और खा का लिखेंगे के एच ए, तो हो जाएगा चरखा, या C H A R K H A भी लिखते हैं तब भी आपका सही होगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा है दोस्तों महाशय, महाशय तो म का लिखेंगे एम ए, हा का लिखेंगे एच ए और तालव्य श है तो एस एच ए वाई, और देखिए महाशय तो यहाँ पे ए होता है। अब आपका प्रश्न आएगा कि सर ऊपर जो आप बताए हैं महाभारत रामायण, उसमें लास्ट में ए क्यों लगा था English वाले में, जैसे यहाँ पे महाशय में भी लग गया। तो इसके लिए थोड़ी सी हंड्रेड परसेंट लागू नहीं होता है, लेकिन मैं बता देता हूँ, दिमाग में रखिएगा, आगे काम देगा। दोस्तों कुछ ऐसे बड़े-बड़े नाम हैं जिसमें लास्ट का जो अक्षर है ना वो ऐसे माना जाता है कि उसका पूर्ण रूप से उच्चारण होता है, जैसे महाशय, य, य के में अ का उच्चारण हो महाशय, ठीक है ना, महाशय, जैसे सरताज, सरताज, तो ज में ऐसे बोले सरताज, लेकिन यहाँ पे महाशय, महाभारत, रामायण, ठीक ना, रामायण, तो इसीलिए वहाँ पे ए लगता है, ठीक ना। तो दोस्तों यह क्लास आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा ताकि उनको भी इससे फ़ायदा हो। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए ना दोस्तों, क्योंकि आगे बहुत सारे क्लासेज आपको बिल्कुल फ्री में इस चैनल पे मिलने वाले हैं। तो दोस्तों यह क्लास अब चलिए यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।